Hello student, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel Apna Vidyalaya. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक।
बताएंगे गणित में यानी math paper में पास होने का सबसे जबरदस्त और आसान trick, आसान तरीका बताएंगे। अगर आप लोग गणित में कमजोर हो, आप सभी की गणित की तैयारी बिल्कुल जीरो परसेंट है, ठीक है, आप सभी को गणित में कुछ नहीं आता है, यहाँ तक कि आप सभी को मैथ में जोड़ घटाना गुणा भाग भी नहीं आता, और आपको गणित का एग्जाम देना है, आपको मैथ का पेपर देना है। ऐसे में आप सभी की दिल की धड़कनें जो है बढ़ रही है, आप सभी को डर लग रहा है कि कहीं हम मैथ में फेल ना हो जाए या मैथ में हमारे नंबर कम ना आ जाए। यहाँ पे हम आप सभी को गणित पेपर में पास होने का एक बहुत ही आसान और बहुत ही जबरदस्त trick बताएंगे, ठीक है। अगर आप सभी लोग इस trick का यूज, ठीक है, इस तरीके का यूज अगर आप सभी लोग अपने मैथ के पेपर में करते हो board exam में, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी, पूरा सौ परसेंट गारंटी की टीचर खुश होकर आप सभी को पूरे के पूरे नंबर देंगे, ठीक है। तो आप सभी को किस तरीके से कौन सा trick लगाना है, यहाँ पे हम आपको बहुत ही जबरदस्त trick बताएंगे। अगर आप लोग इस trick को जान गए तो कभी जिंदगी में आप सभी लोग मैथ में फेल नहीं हो सकते, ये मेरी सौ परसेंट गारंटी है, ठीक है। और आप सभी को यानी अगर ये trick लगा दिए तो आपको बीस से तीस नंबर जो है टीचर खुश होकर फ्री में भी देंगे, ठीक है। और ऐसी वीडियो आप सभी को पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है। अगर आप लोग गणित में कमजोर हो ना, तो यहाँ पे आप सभी को हम बता दें कि आप लोग बहुत ही लकी इंसान हो, बहुत ही भाग्यशाली इंसान हो, ठीक है, जिसके सामने ये जो हमारी trick की वीडियो मिल गई, जिससे उसका पूरा लाइफ चेंज हो गया, पूरी वो फेल होने से मैथ में बच जाएगा, ठीक है। तो आप लोग देखिए, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब आप सभी को बता दें कि आप लोग गणित में पास होने की, ठीक है, यूट्यूब पर हजारों वीडियो देखे होंगे, लेकिन यहाँ तक के, ठीक है, इस trick के आगे सभी जो trick है सब बिल्कुल घटिया trick है, ठीक है। सबसे जबरदस्त और लाजवाब trick जो है ये हमारा trick है, जो हम आप सभी को बताएंगे वो आप सभी को मैथ में, ठीक है, पास ही नहीं बल्कि सौ परसेंट आप सभी को गारंटी है कि आप सभी लोग मैथ में पास ही नहीं बल्कि इस trick का यूज करोगे तो आप लोग मैथ में बहुत अच्छे नंबर लाओगे। यहाँ पे देखिए, हम आप सभी को बता दें कि जो आपके गणित होता है, ठीक है, यानी जो मैथ के पेपर में होते हैं वो दो प्रकार के प्रश्न आप सभी के मैथ के पेपर में आता है, ठीक है। पहला वो प्रश्न यानी पहले जो क्वेश्चन रहता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होते हैं, यानी कि बहुविकल्पी क्वेश्चन, एमसीक्यू क्वेश्चन, ठीक है, जो आप सभी के पेपर में यानी बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं। तो आप सभी को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर नहीं आता है तो उसमें आपको बिना पढ़े मैथ, ठीक है, क्या trick लगाना है जिससे आपका पूरा का पूरा अगर बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो बीस में आपका पूरा पंद्रह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है बिल्कुल बिना पढ़े आप लोग सही करके आओगे, ऐसी trick बताएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दूसरे नंबर पे सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन, यानी इसमें दो नंबर, चार नंबर और छह नंबर वाले क्वेश्चन आते हैं आप सभी के। तो यहाँ पे हम आप सभी को आल ट्रिक्स बताएंगे, यानी जितने भी टाइप के क्वेश्चन आपके मैथ के पेपर में पूरा आता है ना, इस पेपर में पूरे आप सभी को हम सभी टाइप के क्वेश्चन का trick बताने वाले हैं। यहाँ पे देखिए, हम आप सभी को सभी trick बताने वाले हैं, ठीक है। यदि बिना पढ़े आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सही कैसे करेंगे, बिना पढ़े आप लोग, ठीक है, मैथ में आपको कुछ नहीं आती है तो आप लोग साठ क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे, और आपको अगर गणित जो है मैथ बिल्कुल भी नहीं आती है तो आप सभी लोग ये जो ज्यामिति वाले क्वेश्चन होते हैं यानी बीज गणित वाले क्वेश्चन, उसको आप सभी लोग कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है, क्या trick लगाना है आपको। यानी गणित के कॉपी में क्या देकर टीचर जो होते हैं मैथ के टीचर, वो आपको फुल मार्क्स देते हैं, पूरे नंबर देते हैं। सबसे पहले हम आप सभी को जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप सभी के मैथ के पेपर में आता है, सबसे पहले हम आप सभी को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का trick बताएंगे, ठीक है, यानी बिना पढ़े आप लोग बहुविकल्पी क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या है, जैसे गणित में जितने भी कठिन सवाल होते हैं, ठीक है, यानी जितने भी समीकरण वाले होते हैं क्वेश्चन सवाल होते हैं, उसका आंसर जो है ऑलवेज ए राइट होता है, ठीक है, यानी अक्सर देखा गया है कि उसका आंसर जो है ऑप्शन जो है ए वाला ऑप्शन राइट होगा। लाइक एग्जाम्पल क्या है, समीकरण, ठीक है, यहाँ पे कोई जैसे समीकरण वाला क्वेश्चन आ गया, इसको कठिन सवाल कह सकते हैं, इसमें बहुत सारे यानी इसमें घटाना, जोड़, इस तरीके से गुणा, ये सभी होता है, तो ये क्या है, कठिन सवाल है। तो अगर इस तरीके से कोई क्वेश्चन आ जाए, यहाँ पे समीकरण फाइव एक्स का square minus three x plus two equal zero के मूलों का योग होगा, ठीक है, अगर इस तरीके से कोई ऑप्शन आ जाए और यहाँ पे इस तरीके से जैसे कोई ऑप्शन आ जाए, तो जब भी इसका आंसर राइट होगा, यानी अक्सर जो है देखा गया है कि ऑप्शन यहाँ पे ए राइट होता है, ठीक है, यानी पहला वाला ऑप्शन इसका जितने भी कठिन सवाल होंगे उसका ऑप्शन पहला वाला राइट होता है। पहला trick आपको ये लगाना है। उसके बाद देखिए, यानी इस तरीके से आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कई एग्जाम्पल दिया है, जैसे ये यहाँ पे हो गया, ये समीकरण वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर पहला राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे छठवें नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पे इस तरीके से समीकरण वाला क्वेश्चन कठिन सवाल दिया है, इसका आंसर हमेशा जो है ए राइट हो जाएगा। तो इस तरीके से क्या है आपको ये trick लगाना है। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे आप सभी के पेपर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ गया, जिस क्वेश्चन में दोनों ऑप्शन हो, ठीक है, उसमें तुक्का आपको कैसे लगाना है। लाइक यहाँ पे एग्जांपल है कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं, ठीक है, इस तरीके से कोई क्वेश्चन आ जाए, जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जैसे यहाँ पे आप सभी के पेपर में ऐसे क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, दो त्रिभुज समरूप होते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शन कई दिया है, जैसे यदि इनके संगत कोण बराबर हो, इनकी संगत जो है भुजाएं एक ही अनुपात में यानी समानुपात में होती हो, और तीसरा ऑप्शन कोई दिया है कि उपर्युक्त में से दोनों, उपर्युक्त का मतलब जो ऊपर दिया है दो, उसमें से दोनों है, ठीक है। तो अगर आपको कहीं भी ऐसा नजर आए ऑप्शन, तो आपको बिना हिचक यानी बिना सोचे समझे आपको इसी वाले ऑप्शन पे टिक मार देना है, जो है हंड्रेड परसेंट ये ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे इस टाइप का कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाए जब कोई ऑप्शन बिल्कुल अलग हो, ठीक है, जैसे ए हो बी सी, ये ए बी सी से कोई ऑप्शन बिल्कुल अलग है तो उसमें आपको कैसे trick लगाना है, कैसे तुक्का लगाना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे ए ऑप्शन में दिया है दो छह तीन, लेकिन ये डी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल अलग ऑप्शन है, यहाँ पे टू पॉइंट यानी दशमलव में दे दिया टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो आप सभी को क्या करना है, सिर्फ आप सभी को यहाँ पे जोड़ा बना लेना है, जैसे ए बी का जोड़ा एक बना लेना है, ठीक है, एक आप सभी को बी और सी का जोड़ा बना लेना है। बाकी आप सभी को ये डी वाला जो ऑप्शन है जो बिल्कुल अलग है, इसको आपको बिल्कुल भूल जाना है, ठीक है, इसको आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, सिर्फ आपको ए बी और बी सी में ध्यान देना है, ठीक है। इसमें आप सभी लोग को यानी ज-, जैसा आप सभी की लक काम करे, जैसा आप सभी की, ठीक है, नसीब काम करे, यहाँ पे आप सभी लोग अंजादे इसमें टिक मार दीजिए। यानी अगर आप लोग ए और बी ऑप्शन में चुनना चाहते हो तो आप लोग ए और बी ऑप्शन में से किसी को टिक मार दीजिए, ठीक है, बी और सी में से किसी को मार दीजिए, यानी तीन ऑप्शन में आपको टिक मारना है। तो इस तरीके से ये वाला ट्रिक आपको लगा लेना है। अगला देखिए, गणित में बड़ा और छोटा का तुक्का क्या होता है, इसमें आपको कैसे ट्रिक लगाना है। लाइक एग्जाम्पल है, वह सबसे बड़ी संख्या जिससे 70 और 125 को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल 5 और 8 प्राप्त होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमने बताया आपको क्या बड़ा और छोटा का ट्रिक इस तरीके से बताया, सभी को बड़ा और छोटे का ट्रिक लगाना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे क्या है कि इस तरीके से आप सभी को इसमें छोटा कौन है उसको ढूंढना है और बड़ा कौन है सिर्फ उसको ढूंढना है। यहाँ पे देखिए बड़ा और छोटा का ट्रिक कैसे आपको लगाना है, जैसे आपको ये चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा सबसे छोटा है, ठीक है। तो सबसे छोटा जो है 13 है और सबसे बड़ा जो है ये 1750 है। अब आपको यानी कि यानी ये जो दो क्वेश्चन है इसको आपको भूल जाना है, ठीक है। सिर्फ आपको पहले वाले ऑप्शन को यानी छोटे वाले ऑप्शन को और बड़े वाले ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन चुनना है, ठीक है। जैसे क्या है, अगर आप सभी लोग यहाँ पे, यहाँ पे भी आपके लक की बात है, ठीक है, आपके भाग्य की बात है, नसीब की बात है। जैसे यहाँ पे आप सभी लोग पहले क्वेश्चन में यानी ए वाले ऑप्शन को यानी इस, इस तरीके से कई टाइप के क्वेश्चन दिए, पहले वाले में आप लोगों ने छोटो, छोटे ऑप्शन को चुन लिया, ठीक है। तो ये क्या है, ये इस क्वेश्चन का सबसे करेक्ट आंसर यहाँ पे 13 आ जाएगा, ठीक है। यानी छोटा और बड़े में से आपको किसी, जहां चार आपके सामने ऑप्शन थे, यहाँ पे दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन में से आप लोग अपनी नसीब को अपना सकते हो, ठीक है, अपने भाग्य को यहाँ पे, ठीक है, देख सकते हो कि आप लोग किसमें, आप लोग दोनों में से किसी को भी टिक मार दीजिए। जैसे कि अक्सर आप सभी को क्या करना है, ए वाले ऑप्शन को ही चुनना है। तो इस तरीके से ये 13 जो है ये सही ऑप्शन है। अगर आप सभी के पेपर में कोई इस तरीके से क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, यहाँ पे कोई क्वेश्चन दिया है, उसमें ऑप्शन इस तरीके से कोई ए में कुछ दिया है, बी में कुछ है, सी में कुछ है और इस तरीके से लास्ट ऑप्शन में रहेगा सभी या इनमें से सभी, ठीक है। तो जब भी आपको चुनना है तो इसी वाले ऑप्शन को चुनना है, यानी सभी वाले ऑप्शन को चुनना है, ये आपका 100% राइट ऑप्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ऑप्शन में ट्रिक लगा। देखिए यहाँ पे सबसे ज्यादा कौन सा ऑप्शन आप सभी के पेपर में सही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए शुरुआत में जब भी आप सभी को ऑप्शन यानी अगर आप लोग इसी तरीके से अंजादे मार रहे हो तो आप सभी को शुरुआत में ऑप्शन ए को चुनना है, यानी ऑप्शन ए ए को चुनना है, बी बी को चुनना है, ठीक है, यानी ऑप्शन बी ए और बी को चुनना है और लास्ट में अंत में आप सभी को सी और डी ऑप्शन को चुनना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे इस तरीके से दिया है ना ऑप्शन, तो इसमें क्या है, पहले वाले में ए वाला ऑप्शन राइट है, ठीक है, दूसरे वाले में भी ए वाले ऑप्शन राइट है और इसके बाद ये तीसरे वाले में यानी अगर ए ऑप्शन आप लोग चुन रहे हो तो आप सभी का 5 क्वेश्चन अगर ए चुन रहे हो, ठीक है, ए ऑप्शन को, तो उसमें से 5 में से अगर एक भी गलत होता है और 4 सही होते हैं तो समझिए आपके लिए यानी बिना पढ़े आपको 4 नंबर यहाँ से गेन हो जाएंगे, ठीक है, 4 नंबर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे क्या है इस तरीके से, जैसे यहाँ पे देखिए सी वाले में इस तरीके से दूसरा ऑप्शन है, लेकिन फिर यहाँ पे अगला जो है यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे चौथा, इसमें फिर से ए ऑप्शन राइट हो गया, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन इसमें ए ऑप्शन राइट हो गया, छठवें में ए ऑप्शन राइट हो गया। यानी क्या करना है, आपको शुरुआत में ए ऑप्शन को ही चुनना है, ठीक है। शुरुआत में आप सब, जैसे आपके पेपर में 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। अब आप सभी को इसको क्या करना है, यानी आपको इसको चार भागों में बांटना है, ठीक है। जैसे आप लोग चार ऑप्शन तक क्या किए, यानी एक से लेके पांच ऑप्शन तक आप लोगों ने ए ऑप्शन को ही चुनते गया, ठीक है। उसके बाद पांच से दस ऑप्शन में बी ऑप्शन को चुना, फिर पांच अब दस से पंद्रह में सी को, फिर पंद्रह से बीस में डी को, ठीक है। अगर इस तरीके से ये वाला trick लगाते हो कोई, यानी एक ही आप सभी को ऑप्शन पांच स्थान तक चुनना है। तो सबसे आसान तरीका trick यही है, ठीक है। ये trick में आप सभी को क्या करना है, यानी ए ऑप्शन को चार स्थान तक चुनना है, बी ऑप्शन को चार स्थान तक, सी ऑप्शन को चार, डी ऑप्शन को चार, ठीक है। अगर ये trick लगाते हो तो आप सभी का बीस में पंद्रह का बिल्कुल पंद्रह ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से पंद्रह नंबर बिल्कुल फ्री में बिना मेहनत का ले लोगे आप लोग, ठीक है। तो ये trick आप लोग लगा सकते हो, इससे आप सभी का पूरा सही हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए आप सभी का जो दो नंबर, चार नंबर और छह नंबर वाले क्वेश्चन है उसमें आपको क्या trick लगाना है अगर आप सभी को नहीं आ रहा है तब, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए उस trick को लगाने के लिए सबसे पहले कि आप सभी के पास स्केल होना जरूरी है, ठीक है। ब्लू और ब्लैक पेन होना जरूरी है, इसके अलावा पेंसिल, ठीक है, और यहाँ पे ये रबड़ और इसके अलावा स्केच, ठीक है, और जो चांदा होता है, परकाल होता है, ये सब चीजें आप सभी को अपने साथ लेकर जाना है, ठीक है, तभी आप लोग trick लगा पाओगे। देखिए आप सभी के math के paper में इस तरीके से चार नंबर छह नंबर वाले क्वेश्चन है, अगर आप सभी को ये नहीं आता है तो आपको कैसे trick लगाना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले कि आप सभी को ये जानना जरूरी है, ठीक है, कि math के paper में, ठीक है, math के जो टीचर होते हैं वो क्या देखकर आप सभी को नंबर देते हैं। सबसे पहले कि यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग is important, यानी जो आपको math के क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करना है वो काफी इंपॉर्टेंट तरीके से स्टार्ट करना है, जिसे देख करके जो math के टीचर होते हैं खुश होकर आपको नंबर देते हैं, ठीक है। और math में क्या होता है, स्टेप मार्किंग होता है, यानी जितना स्टेप करोगे आप सभी को उतना यानी नंबर मिलते हैं, ठीक है, नंबर के हिसाब से। सबसे पहले देखिए शुरुआत में यानी स्टार्टिंग is important में आपको शुरुआत कैसे करना है, प्रश्नानुसार से कामा, ठीक है, दिया है उसके बाद कामा, जो भी चिन्ह है उसका प्रयोग करते हुए आपको जो भी मान दिया है क्वेश्चन में उसको रखना है, ठीक है। और आप सभी को देखिए किसी भी क्वेश्चन को छोड़ना नहीं, यहाँ पे जो हम trick बताएंगे उससे आप लोग कठिन से कठिन सवाल को भी इस trick से लगा लोगे और आपको पूरे के पूरे नंबर एग्जामिनर देंगे। अब यहाँ पे देखिए जैसे आप सभी के paper में ये चार नंबर का क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन दे दिया यहाँ पे क है क्वेश्चन कि के का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है, जिसके लिए समीकरण यहाँ पे दिया है, पहला समीकरण है यहाँ पे दो एक्स प्लस के वाई बराबर एक और थ्री एक्स, ठीक है, तीन एक्स माइनस पांच वाई बराबर सात का एक अद्वितीय हल है, इस तरीके से क्वेश्चन दिया है और ये चार नंबर का है और आप सभी को ये नहीं आ रहा है। अब आपको trick क्या लगाना है यहाँ पे, जिससे आपको यहाँ पे, ठीक है, पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे क्या trick लगाना है, सबसे पहले आपको शुरुआत करना है math में, स्टार्ट इंपॉर्टेंट तरीके से करना है आप सभी को। सबसे पहले कि यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है, ठीक है, यानी कि ये जो इसके नंबर दिए क्वेश्चन के वो कौन से थे, यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या दूसरे का क आप सभी को लिखना है। ब्लैक पेन से या ब्लैक स्केच से आपको इस लाइन में लिखना प्रारंभ करना है। अब इतना लिखने के बाद अब यहाँ से आपको शुरुआत करना है। सबसे पहले आपको इस साइड में, ठीक है, किसी भी क्वेश्चन को करने से पहले आपको पहले प्रश्नानुसार लिखना है, कामा, ठीक है, इसके बाद आपको नीचे इस लाइन में लिखना है दिया है, ठीक है, फिर कामा लगाना है। अब देखिए आपको इतना लिखने के बाद, ठीक है, प्रश्नानुसार दिया है, इतना लिखने के बाद अब देखिए इंपॉर्टेंट क्या होता है मैथ में कि आप सभी को यहाँ पे जो मान दिया है, जैसे यहाँ पे हमने इसमें समीकरण वाला एक क्वेश्चन है तो पहला समीकरण इस तरीके से ये दिया है, ठीक है, यानी इसको आप सभी को पहला समीकरण मानना है और इसको दूसरा समीकरण मानना है, ठीक है। तो आप सभी को क्या करना है, यहाँ से लिखना स्टार्ट कर देना है। क्या है, टू एक्स है, ठीक है, और यहाँ पे प्लस के वाई इक्वल यहाँ पे एक, ठीक है, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, ठीक है। इसको आपको क्या करना है, ऐसे करने के बाद इसको समीकरण पहला ऐसे लिख देना है। दूसरा क्या है, इस तरीके से three x minus five y equal seven, तो इसको आपको इस लाइन में लिख देना है। इसके तो इस तरीके से आप लोग ये दूसरा जो है समीकरण, ठीक है, यहाँ पे थ्री एक्स माइनस पांच वाई, ठीक है, बराबर सात, इसको आपको इक्वेशन सेकेंड मान लेना है। इसके बाद आपको ज्ञात क्या करना है, तो के का मान, तो आप सभी को यहाँ पे लिखना है ज्ञात करना है। तो यहाँ पे आप सभी को लिखना है, देखिए ज्ञात करना है के बराबर क्वेश्चन मार्क, ठीक है, और ये जो है इस तरीके से ये आप सभी को ये जरूर लगाना है, ठीक है, ये आप सभी के नेक्स्ट स्टेप को दिखाता है, तो ये चीजें आपको जरूर ऐसे लगा देना, हर एक स्टेप में ऐसे आपको लगा देना है, ठीक है, और ज्ञात करना है के बराबर क्वेश्चन मार्क, और यहाँ पे आप सभी को लिख देना है हल, ठीक है, ऐसे आप सभी को हल लिख देना है। यानी आप सभी लोग अगर इतना कर दिए, यहाँ पे आप सभी लोग यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन से ही हमने लिखा हुआ है इस तरीके से, ठीक है, अगर इतना कर दिए, सिर्फ इतना लिख दिया आप लोग, तो यहाँ पे अगर ये चार नंबर का क्वेश्चन है ना, तो एग्जामिनर आप सभी को हम गारंटी दे रहे हैं कि यहाँ पे दो नंबर या तीन नंबर आपको जरूर देगा सिर्फ इतना करने पर। और ये जो तरीका है ये कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी कर सकता है, इसमें कुछ भी दिमाग लगाना नहीं है, सिर्फ यहाँ पे क्वेश्चन से ही इस तरीके से हमने जो मान दिया है उसको आपको ऐसे लिख देना है। अगर समीकरण है तो इस तरीके से समीकरण लिख दीजिए, ठीक है। अगर कोई ऐसे मान होगा, जैसे यहाँ पे ए का मान दिया होगा आपके क्वेश्चन में, ठीक है, तो आपको ए बराबर इतना रख देना है, बी बराबर इतना, और अगर ए बी का मान पूछेगा तो इसके बराबर क्वेश्चन मार्क, ऐसे आप सभी को कर देना है, ठीक है। तो अगर आप लोग सिर्फ इतना स्टेप कर देते हो और यहाँ पे हल लिख देते हो, तो यहाँ पे हमने आपको बताया कितने नंबर मिल जाएंगे, दो या तीन नंबर, चार नंबर में से आपको एग्जामिनर यहाँ पे जरूर दे देंगे, ठीक है, क्योंकि आप लोगों ने जो मैथ के रूल होते हैं, जो मैथ के इंपॉर्टेंट जो स्टार्ट होता है, स्टार्टिंग करने का तरीका होता है, वो आप लोगों ने उसका फॉलो किया है, ठीक है।
तो यही सिर्फ तरीके को ही देखकर आपको इसी तरीके पर भी एग्जामिनर जो है 2 से 3 नंबर यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। तो पहला trick तो ये है और दूसरा trick यहाँ पे आ गया 4 नंबर का क्वेश्चन। जैसे आप सभी के पेपर में इस तरीके से बहुलक, ठीक है, समांतर माध्य, यहाँ पे ये सब चीजें अगर ज्ञात करने के लिए आ गया, ऐसा कोई क्वेश्चन आ गया और ये आपके क्लास 10th में पक्का आएगा, ठीक है। तो अगर आपको इसका आंसर नहीं याद है, ठीक है, नहीं आ रहा है आपको ये लगाने, तो इसमें आपको क्या trick लगाना है। सबसे पहले कि आपको देखिए ये पहले की प्रश्नोत्तर संख्या लिख देना है, हल लिखने के बाद, ठीक है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे एक बॉक्स ऐसे साड़ी बनाया हुआ ना, इस तरीके से बॉक्स में सभी चीजें रखा गया है, तो आपको ये चीजें याद होना चाहिए कि यहाँ पे प्राप्तांक है, प्राप्तांक इसमें लिखा हुआ है, बाकी विद्यार्थियों की संख्या लिखा हुआ है। सिर्फ आपको ये याद होना चाहिए कि यहाँ पे मध्यमान और यहाँ पे आपको एफ एक्स याद होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए प्राप्तांक में जो चीजें यहाँ पे दिया है, जैसे ये दिया है ना 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, इसको आपको क्या करना है, यानी 10 से ये 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, इसको ऐसे लिख देना है, ठीक है। इतना लिखने के बाद अब यहाँ पे आप लोग अगर नहीं कुछ जानते हो, ठीक है, तो ये जानते ही होंगे कि यहाँ पे 10 का आधा क्या होता है, 5 होता है, ठीक है। यहाँ पे ये दोनों जोड़ोगे कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। 30 का आधा क्या होगा, 15 हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे 50 है, इसका आधा 25 हो जाएगा, पच-, यहाँ पे 70 है, इसका आधा 35 हो जाएगा, 90 है, इसका आधा 45 हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद ये मध्यमान आप लोगों ने तैयार कर लिया, ठीक, ये जरूर आप लोग यानी इसको एक तरह से आप लोग ये हेडिंग जो है इसको दो हेडिंग, दो हेडिंग पेपर में दिया रहेगा, एक हेडिंग यहाँ पे मध्यमान और एफएक्स को रट लो बिल्कुल, क्योंकि ये बिल्कुल फिक्स है आपका 5 नंबर 6 नंबर का 4 नंबर का क्वेश्चन ये फिक्स है, ठीक है। इसलिए हम आपको कह रहे हैं कि ये आप लोग बिल्कुल क्लियर कर लीजिए trick लगाने के लिए। अब यहाँ पे विद्यार्थियों की संख्या को एफ से शो करेंगे, यहाँ विद्यार्थियों की संख्या पेपर में दिया है, बिल्कुल देखकर यहाँ से छाप दो, बिल्कुल जैसे है वैसे छाप दो। उसके बाद ए को अलग जोड़ोगे और प्लस यहाँ पे जो संख्या है उसको अलग जोड़कर नीचे लिख दीजिए योग में। इसके बाद एफ एक्स अगर आपको याद है तो एफ एक्स नहीं याद है तो इतना ही लिख दीजिए, ठीक है। आप सभी को यानी 4 नंबर का क्वेश्चन है तो 2 नंबर सिर्फ इतना, ये चार्ट बनाने पर ही 2 नंबर आपको यहाँ पे एग्जामिनर दे देंगे, ठीक है। इसको देखते ही आपको 2 नंबर यहाँ पे दे देंगे। अगर ये भी चीजें याद है तो इसको भी लिख दो एफ एक्स का, यानी इसमें मध्यमान एफ एक्स, एफ ये है, एक्स ये है, इसका और इसके बीच में गुणे का चिन्ह है, ठीक है। तो अब इसका 5 का 3 में गुणा कर कर लिख दो, इसका इसमें गुणा करके लिख दो। पूरा लिखने के बाद अगर ये इतना जानते हो तब आप लोग इसको यानी 15 ए को अलग जोड़ोगे, बाकी सभी संख्या को जोड़कर यहाँ पे लिख देना है। यानी अगर आपको कुछ नहीं आ रहा है ना, अगर ये समांतर माध्य वाला आ गया आपके पेपर में सवाल, तो आपको ये trick लगाना है कि आपको ये जो चार्ट है ना, ये जो होता है इसको जरूर बना लेना है। बाकी ये सब चीजें आपके पेपर में दिया है, आप लोग बस समझना है कि प्राप्तांक क्या होता है, विद्यार्थी की संख्या दिया हुआ है और मध्यमान में क्या लिखा है, इतना लिख दो। आपको 4 नंबर का क्वेश्चन है, 6 नंबर का क्वेश्चन है, तो 2 नंबर 3 नंबर एग्जामिनर ऐसे ही इस पे देकर चले जाएँगे, ठीक है। तो ऐसे आप सभी को जरूर करना है। अगर पूरा आता है तो आप लोग इसको सूत्र याद करके पूरा सॉल्व कर लो, पूरे 6 नंबर ले लो, ठीक है। अगर नहीं आता है तो सिर्फ इतना ही बना दो, पूरे नंबर आपको मिल जाएँगे। क्या है अब इसके बाद देखिए, जैसे 6 नंबर वाला कोई क्वेश्चन है और इस तरीके से ज्यामिति वाला क्वेश्चन है, ठीक है।
अब आपको इसमें क्या trick लगाना है और इसके बाद आपको लास्ट में एक थर्ड trick हम जो बताएंगे वो सबसे बेस्ट trick रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सेकेंड trick में ये है कि जैसे कोई क्वेश्चन इस तरीके से आ गया, पांचवा क्वेश्चन कि एक ठोस एक शंकु के आकार का है, ठीक है, जो एक समान आधार त्रिज्या के अर्ध गोले पर अर्धारोपित है, ठीक है। यदि अर्धगोले का वक्र पृष्ठ तथा शंकु का वक्र पृष्ठ समान हो तो शंकु की त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात आप सभी को ज्ञात करना है। छह नंबर का क्वेश्चन है। सबसे पहले कि आपको मैथ के जो क्वेश्चन होते हैं उसको ध्यान से पढ़ना होता है, ठीक है, क्योंकि आपके क्वेश्चन में ही आपके आंसर छिपे रहते हैं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले नंबर लिख लेना है, क्या है, और ये पांच नंबर का है, मैथ का आप लोग एग्जाम दे रहे हो, आपको प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं। अब इस तरीके से लिखने के बाद अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले कि एक ठोस एक शंकु के आकार का है, ठीक है। आप लोग मैथ पढ़ते हो, आप सभी को ये शंकु जरूर पता होगा। शंकु जो होता है ये जोकर की टोपी की तरह होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे पेंसिल के सहायता से यहाँ पे आपको क्या करना है, एक शंकु के टाइप का बना लेना है, ठीक है। यहाँ पे ये क्या हो गया, इस तरीके से यहाँ पे एक शंकु हमने बना लिया। ऐसे आपको क्या करना है, शंकु बनाना है और शंकु में क्या होता है, इस तरीके से यानी ऐसे बनाना है। ये हो गया शंकु, इसी को शंकु कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे शंकु बना लिए और इसके बाद देखिए क्या है, शंकु के आकार का है जो एक समान आधार त्रिज्या के अर्ध गोले पर जो है अर्धारोपित है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एक आप सभी को क्या करना है, त्रिज्या का गोला भी बनाना। अब यहाँ पे देखिए ये जो शंकु है ये क्या है, ये जो है एक समान आधार त्रिज्या के अर्ध गोले, यानी जो गोला है वो आधा गोला है, पर क्या है अर्धारोपित है, यानी इस पे ये टिका हुआ है, ठीक है। तो आपको वो गोले को भी ऐसे बना लेना है इस तरीके से, इस तरीके से आप सभी को क्या करना है, गोले को बना लेना है ऐसे। यहाँ पे एक गोला बनाने के लिए बोला है तो आपको ये गोले को ऐसे बना लेना है। तो इस तरीके से बनाना है आप सभी को और बीच में आपको ऐसे एक लाइन कर देना है शंकु के आकार में, ठीक है। इस तरीके से करना है, जैसे यानी क्वेश्चन में दिया है उसी को आपको पढ़ने के बाद उसी तरीके से आपको ये आकार आकृति बनाना शुरू कर देना है, ठीक है। पहले शंकु बोला है, उसके बाद यहाँ पे एक अर्ध गोला बोला है, यानी आधा गोला, इस तरीके से आप लोग देख सकते हो ये आधा गोला है, तो ये आधा गोला बोला है, तो हमने वो चीजें बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, आप सभी को पेंसिल से ही इसको बनाना है। अब यहाँ पे क्या है, जैसे ये जो शंकु है इसकी ऊंचाई जो है, ऊंचाई को हम एच से, यानी हाइट होता है हाइट, उसको हम एच से शो करते हैं, तो इसका ऊंचाई जो है हम यहाँ पे एच मान लेते हैं, ठीक है। इसकी ऊंचाई क्या है, एच है, इस तरीके से यहाँ पे ऊंचाई एच है। और उसके बाद यहाँ पे जो इसकी त्रिज्या है, यानी इस अर्ध गोले की त्रिज्या और इस शंकु की त्रिज्या, दोनों त्रिज्याएं देखिए, शंकु की त्रिज्या और ये अर्धगोले की त्रिज्या दोनों समान है, ठीक है।
अब यहाँ पे इसकी हम त्रिज्या जो है यहाँ पे हम नाप लेते हैं इसकी त्रिज्या। अब देखिए यहाँ पे जो इसकी त्रिज्या रहेगी वो यहाँ पे आर रहेगी, ठीक है, और ये दोनों की जो त्रिज्या है आर होगी, यानी दोनों की त्रिज्या समान है, आर है। और इसके बाद यहाँ पे जो है ये तिर्यक ऊंचाई जो है शंकु की, इसको हम यल मान लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से यानी आप सभी को ये यच आर त्रिज्या और यच ऊंचाई इसमें आपको मानना है, ठीक है, ये आपको याद कर लेना है कि यच और आर होता है ऊंचाई। तो ऐसे आप सभी को पहले के इस तरीके से डायग्राम खींचना है और इस तरीके से आपको उसको शो कर देना है, ठीक है। इतना आप लोग कर सकते हो। ये छह नंबर का क्वेश्चन है। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, अब देखिए आप सभी को क्या करना है, यहाँ पे हल लिखना है और इसकी संरचना करना है। अब यहाँ पे देखिए आप सभी को हल लिखना है, ठीक है। यहाँ पे भी आप लोग लिख सकते हो और इसके यानी नेक्स्ट पेज पे भी लिख सकते हो, यहाँ पे जगह नहीं है तो इसके ठीक पीछे लिख सकते हो। अब यहाँ पे जैसे इस तरीके से हल लिखने के बाद अब आपको लिखना है सबसे पहले कि यहाँ पे कि माना शंकु का ऊंचाई, ठीक है, यहाँ पे लिखना है माना शंकु की ऊंचाई, माना शंकु की ऊंचाई एच है, ठीक है, और शंकु की त्रिज्या जो है वो क्या है, आर है, शंकु की त्रिज्या आर है, ठीक है, और शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या है, यल है। अब इसके बाद देखिए इतना लिखने के बाद, ठीक है, यहाँ पे उत्तर लिखने के बाद आपको ये चीजें लिखना है। इतना लिखने के बाद यहाँ पे आप सभी को हल लिख देना है। हल लिखने के बाद आपको क्या लिखना है, जिसे आपको प्रश्न से ही आंसर बनाना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। आप सभी को कैसे आंसर बनाना है, सबसे पहले कि प्रश्नानुसार सबसे पहले यानी प्रश्न में यहाँ पे शंकु के लिए बोला गया था कि शंकु आप सभी को बनाना है आकार का, ठीक है। तो पहले आपको लिखना है प्रश्नानुसार सबसे पहले मैंने यह ऊंचाई का एक शंकु बनाया जो एक समान त्रिज्या आर पर जो है आर पर जो अर्धारोपित है, ठीक है, यानी कि आर आकृति के अर्ध गोले पर यहाँ पे लिखना है, अर्ध गोले पर अर्धारोपित है तथा शंकु का तिर्यक ऊंचाई यल है। यानी जो चीजें आप लोगों ने बनाया है, जैसे ये शंकु आप लोगों ने बनाया है ना, इसके नीचे ये अर्धगोला बनाया हुआ है तो ये इस पे अर्धारोपित है, ठीक है। तो यानी जो चीजें आप लोगों ने किया है, जितना ऊंचाई लिया है, जितना पे त्रिज्या आर लिया है, यही चीजों को आप सभी को लिखना है, ठीक है। I hope कि आप लोग ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, वही चीजों को देखकर लिखना है। उसके बाद यहाँ पे प्रश्नानुसार दिया है, ठीक है, अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ बराबर शंकु का वक्र पृष्ठ। क्वेश्चन में आप सभी के दिया है, देखिए यहाँ पे अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ तथा शंकु का वक्र पृष्ठ समान है, ठीक है, यानी बराबर है। तो आपको लिख देना अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ बराबर है शंकु के वक्र पृष्ठ के, ठीक है, यानी इतना आप सभी को कर देना। अगर इतना आप लोगों ने कर दिया और ये डायग्राम आप लोगों ने खींच दिया ऐसे, ठीक है, जो क्वेश्चन में कहा है इसको आप लोगों ने उसके अनुसार खींच दिया है, आपका शंकु भी आ सकता है, गोला वृत्त भी आ जाएगा, ठीक है, त्रिभुज भी आ जाएगा। तो आप लोग सभी टाइप की चीजों को सीख जाओ कि किसको त्रिभुज कैसे बनता है, शंकु कैसे बनता है, ये सब चीजें सीख जाओ, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी को क्या करना है, अगर इतना कर दिया और ये चीजें आप लोगों ने ऐसे लिख दिया, इसकी संरचना कर दिया, तो यहाँ पे हम आपको 100% कह रहे हैं कि अगर ये क्वेश्चन 6 नंबर का है, ठीक है, ये क्वेश्चन 6 नंबर का है, तो यहाँ पे आपको 4 नंबर या 5 नंबर एग्जामिनर देकर ही रहेगा, ठीक है। बिना पढ़े देखिए इसमें क्या आप लोगों ने पढ़कर किया है, यानी कुछ भी आप सभी को यहाँ पे पढ़कर दिमाग नहीं लगाना है, बिना पढ़े यहाँ पे आप लोग ये दिमाग लगा सकते हो, ठीक है। तो ये तरीका आप सभी को अपनाना है। अगर ये trick लगा दिए तो आप सभी लोग 100% गारंटी कि मैथ में पास ही नहीं बल्कि बहुत अच्छे नंबर लाओगे, ठीक है। क्योंकि क्लास टेंथ में सिर्फ 23 नंबर पे पास मार्किंग होता है और क्लास ट्वेल्थ में 33 नंबर पे होता है। तो टेंथ में आपको सिर्फ 23 नंबर मैथ में लाना है और आप लोग पास हो जाओगे। तो यहाँ पे देखिए जहां आप लोग को कुछ नहीं आ रहा था, यहाँ पे आपको 4 नंबर 3 नंबर बिल्कुल फ्री में थोड़ा सा trick लगाकर मिल जा रहा है, तो आपके लिए बहुत कुछ है, ठीक है। क्योंकि देखिए डूबने वालों को तिनके की सहारा चाहिए, तो इस तरीके से ये trick लगा सकते हो। अगला जो नेक्स्ट trick है, थर्ड trick है, वो सबसे आसान तरीका है। अब देखिए नेक्स्ट जो trick है थर्ड, ये क्या है कि आप सभी को जो भी क्वेश्चन, चाहे कोई भी क्वेश्चन आता हो, चाहे कितने भी नंबर का, ठीक है, यहाँ पे आपको क्या trick लगाना है। और ये जो हम आपको थर्ड trick बता रहे हैं, ये जो मैथ के टीचर जो आपके बोर्ड की कॉपी चेक करेंगे ना, ये सिर्फ मैथ के टीचर को ही ये trick पता होता है, ठीक है। और अगर आप लोग ये trick लगाए हो तो मैथ के टीचर समझ जाएंगे कि आप सभी लोग को पास होने है, ठीक है, इसलिए आप लोगों ने ये trick लगाया, आपको मैथ के नियम पता है और ये मैथ के टीचर ही सिर्फ आपके जानेंगे। ये trick क्या होता है, मैथ में सिर्फ ये होता है, ठीक है, और किसी सब्जेक्ट में नहीं। मैथ में ये trick होता है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है ना, तो आप लोग जो क्वेश्चन है उसको प्रश्नोत्तर संख्या लिख करके उसी क्वेश्चन को ही बिल्कुल सेम उतार दो, ठीक है। अगर 2 नंबर का क्वेश्चन है तो यहाँ पे आपको 1 नंबर या आधा नंबर जो मैथ के कॉपी चेक करने वाले टीचर रहेंगे ना, वो आपको यहाँ पे जरूर दे देंगे। ये बिल्कुल फिक्स है, ठीक है, ये जो है रूल होता है, जैसा कि ये मैथ के सभी टीचर करते हैं और हम भी ये करते हैं। तो इस तरीके से आप सभी को क्या करना है, यानी प्रश्नोत्तर संख्या जैसे पहला क्वेश्चन नहीं आ रहा तो ऐसे लिख दिए, उसके बाद हल यहाँ पे लिखना है और उसके बाद जो ये क्वेश्चन दिया ना द्विघात से लेकर के ज्ञात करो, ये पूरा आप सभी को ऐसे लिख देना है, ठीक है, पूरा इस तरीके से लिख देना है। मान होगा यहाँ पे लिखना है, ज्ञात करने की जगह मान होगा। और उसके बाद अगर ये स्टेप करना चाहते हो, मैथ की जो स्टेप है प्रश्नानुसार दिया है, जो मान दिया उसको समीकरण पहला, समीकरण दूसरा और ज्ञात किए का मान करना है। अगर ये वाला ऐसे करना चाहते हो तो यहाँ तक भी कर सकते हो, बाकी यहाँ तक सिर्फ आप लोग लिख दीजिएगा, लिखकर छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे अगर 4 नंबर का क्वेश्चन है तो 1 नंबर, अगर 2 नंबर का क्वेश्चन है तो आधा नंबर जरूर एग्जामिनर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये सभी हमारे trick का यूज करके आप लोग मैथ में पास ही नहीं बल्कि बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। तो जितने भी कमजोर स्टूडेंट हैं जिनको मैथ बिल्कुल भी नहीं आती, ठीक है, वो इस trick का यूज अपने board exam में करिएगा। 100% मेरी फुल गारंटी है कि आप सभी लोग, ठीक है, बहुत ही अच्छे नंबर पाओगे और मैथ में आप लोग बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। तो इस तरीके से आप लोग इस trick का यूज कीजिएगा, ठीक है।
बाकी आप सभी को ये trick कैसा लगा, आप लोग इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए, ठीक है। और आप लोग अपनी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी कमेंट जरूर कीजिए। इसी तरीके से हमारे चैनल पे सभी विषय में पास होने की trick है, आप सभी लोग, ठीक है, सभी trick की वीडियो को जरूर देखिए, इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएंगे। बाकी अगर आप लोग इस trick को लगाओगे तो टीचर खुश होकर मेरी 100% गारंटी कि आप सभी को पूरे के पूरे अच्छे नंबर देंगे। और आप लोग इस trick को जान गए, इस वीडियो को हमारे देख लिए, तो आप लोग कभी जिंदगी में math में फेल नहीं हो सकते।
कि इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। Thanks, all the very best, bye bye.